हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं UP Gk की क्लास नंबर चार और जिसमें हम करने वाले हैं उत्तर प्रदेश का भौगोलिक परिचय से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आद्य कला की प्राचीनतम शैली से निर्मित है? यह निर्मित है बुंदेलखंड। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश की भौगोलिक सीमा सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करती है, निम्न में से कौन शामिल नहीं है? यह शामिल नहीं है ओडिशा, जबकि मध्य प्रदेश, उत्तराखंड और झारखंड से यूपी राज्य की सीमा स्पर्श करती है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा जिला दक्षिण पठार का हिस्सा है? दक्षिण पठार का हिस्सा है झांसी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश की लंबाई तथा चौड़ाई कितनी है? उत्तर प्रदेश की लंबाई तथा चौड़ाई है 650 किलोमीटर तथा 240 किलोमीटर। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश किस प्राचीनतम भूखंड का एक भाग है? यह है गोंडवाना लैंड का। नेक्स्ट है, गंगा यमुना मैदान में नवीन काप निक्षेपों को क्या कहा जाता है? यह कहा जाता है खादर। नेक्स्ट है, निम्न में से किससे उत्तर प्रदेश की सीमा नहीं लगती है? या नहीं लगती है पंजाब से, जबकि राजस्थान, हरियाणा इनसे लगती है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के दक्षिण में स्थित पठारी भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? यह जाना जाता है बुंदेलखंड का पठार के नाम से। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश निम्न में से किन अक्षांशों एवं देशांतरों के मध्य स्थित है? यह स्थित है साढ़े तेईस डिग्री बावन उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री अट्ठाईस उत्तरी अक्षांशों तथा सतहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर से चौरासी डिग्री उनतालीस पूर्वी देशांतर तक। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश को कितने भौतिक भागों में विभाजित किया जा सकता है? उत्तर प्रदेश को कितने भौतिक भागों में विभाजित किया जा सकता है? यह किया जा सकता है तीन भागों में। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? उत्तर प्रदेश पूर्व में जाना जाता था यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से। नेक्स्ट है, वर्तमान में उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? वर्तमान में उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल है ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, बुंदेलखंड क्षेत्र के लिए सर्वाधिक उपयुक्त फसल चक्र है, यह है ज्वार और अरहर। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश को भारत के कितने राज्यों की सीमा स्पर्श करती है? यह करती है आठ राज्यों की। नेक्स्ट है, बुंदेलखंड पठार की औसत ऊंचाई कितनी है? बुंदेलखंड पठार की औसत ऊंचाई है तीन सौ मीटर। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में स्थान है चौथा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के उत्तरी भाग को किस देशों की सीमा स्पर्श करती है? ये करती हैं नेपाल देश की। नेक्स्ट है, निम्न से कौन सा जिला बुंदेलखंड क्षेत्र का हिस्सा है? बुंदेलखंड क्षेत्र का हिस्सा है महोबा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश किस प्राचीनतम भूभाग का हिस्सा है? उत्तर प्रदेश किस प्राचीनतम भूभाग का हिस्सा है? यह हिस्सा है गोंडवाना लैंड का। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में भावर की तंग पट्टी कहाँ पाई जाती है? उत्तर प्रदेश में भावर की तंग पट्टी पाई जाती है तराई क्षेत्र में। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला है। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला है प्रयागराज। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है सहारनपुर। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश की सबसे ऊंची पहाड़ियां सोनाकर कैमूर किन जिलों में स्थित है? ये स्थित है मिर्जापुर और सोनभद्र में। नेक्स्ट है, निम्न राज्यों में से कौन उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती हैं? ये हैं राजस्थान, छत्तीसगढ़ और झारखंड। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के कितने जिले मध्य प्रदेश के साथ सीमावर्ती हैं? उत्तर प्रदेश के कितने जिले मध्य प्रदेश के साथ सीमावर्ती हैं? ये हैं बारह जिले। नेक्स्ट है, निम्न से कौन सा जिला दिल्ली की सीमा को स्पर्श करता है? दिल्ली की सीमा को स्पर्श करता है गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर। नेक्स्ट है, निम्न में से किस जिले की सीमा नेपाल से लगती है? नेपाल से लगती है महाराजगंज की सीमा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्र में सम्मिलित नहीं है, ये नहीं है नीलगिरी पहाड़ियाँ। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का पूर्व पश्चिम विस्तार कितना है? उत्तर प्रदेश का पूर्व पश्चिम विस्तार है 650 किलोमीटर। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का निम्न में से कौन सा जिला दक्षिण के पठारी भाग के अंतर्गत नहीं आता है? या नहीं आता है आगरा, जबकि जालौन, हमीरपुर और झांसी इसके अंतर्गत आते हैं। प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला है लखीमपुर खीरी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के निम्न जिलों का उत्तर से दक्षिण सही अनुक्रम है। यह है सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर और संत रविनगर, संत रविदास नगर। तो ऑप्शन ठीक होगा बी, सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर और संत रविदास नगर। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद हरियाणा तथा हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बनाता है? यह बनाता है सहारनपुर। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल के घटते क्रम में सही विकल्प का चयन कीजिए। सही विकल्प होगा ए राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में स्थान है चौथा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के दक्षिण में स्थित पठारी भाग की सर्वाधिक उच्च पहाड़ी कौन सी है? यह है सोनाकर। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आदिकल्प की प्राचीन शैली से निर्मित है? यह निर्मित है बुंदेलखंड। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी शहर निम्न में से कौन सा है? उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी शहर है बलिया। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के भौगोलिक परिचय से जितने भी क्वेश्चन बनने थे वो हम इसमें वीडियो में कवर किए हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.